अलो दोस्तों नवस्कार मैं हूँ रोमन मिश्राज स्वागत है आपका हमारे चैनल परिक्षा प्लस पर आपकी बहु प्रतिचित सीरीज UP2S C December 24 जूनियर असिस्टेंट को लेकर एक बार मैं फिर से हाजिर हूँ आज दोस्तों मैं आप कुसे भागशे पर बात करूँगा भागशे में मैंने सामिल किया है 200 प्रश्णों को हर दिन होते थे 100 आज मैंने किया है 200 दोसों ये प्रश्ण आपके सब के सब नए है पहली बाद दूसरी 2019 में हुए सारे पैटर्न जितने पेपर हुए आज के कुछ नए है सुरुवाद में थोड़ा सा आपको हो सकता है आपको ऐसा लग जाए आ रहा है कि लो लेबल है लेकिन अंत में सबसे जब आप 100 के बाद बढ़ेंगे तो थोड़ा सा मैंने पेपर का पैटर्न थोड़ा अच्छा कर दिया है और लास्ट के 150 to 200 थोड़ बहुत सागत करता हूं हिंदी के टॉप 800 क्वेशन और बहुत जल्दी ये सीरीज कंपलीट कर दूँगा कल जहां तक कोसिस है और 800 प्रशनों की ये एक पूरी पीडिये बना कर आपको टीम उपलब्द करवा देगी और दूसरी बात दोस्तों आप लोगों के कमेंट्स इत ताकि आगे जो टीम अनी प्रोग्राम है जैसे BEO के लेकर प्रोग्राम है इसको लांच करेगी ठीक है इसमें आप सभी से सभी का सहीयोग पेच्छे था और ये जो सीरीज चला रहा हूं इसमें भी खास कर ठीक है देर ना करते विए कुछ इंपॉर्डेंट बाते जो इसी डिस्क्रिप्शन में है जाइए वहां से जोईन करिए हर दिन मटेरियल जितने भी एक्जाम होते हैं इनसे करेंट से सारे इसूज अनी आपकी कोई क्वेरीज है उसको डालिए इन सभी का जवाब आपको टीम पर अपने चैनल इस पर ग्रूप पर देगी दूसरी ची है वो हमसे डिरेक्ट पूछ सकते हैं ठीक है तीसरी चीज़ दोस्तों मेरी मेहनत देख रहे हैं ठीक है मैं रात में भी जटकर आपके ये आट सुन क्वेस्टन की सीरीज पूरी करने की कोशिस कर रहा हूं दिन में भी होता है मारी ऑफ-लाइन भी कोचिंग चलती है क्लासे चल रही है फिर भी समय निकल कर मैं आपके लिए मेहनत कर रहा हूं टीम पूरी मेहनत कर रही है ठीक है तो एक बार इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करना है और कुछ अच्छे कमेंट दे कर जाओ यार बड़ी उमीद रहती है कि अच्छा मैं मेहनत कर रहा हूं टीम मेहन एसिस्टेंट के लेकर दस टेस्ट को एक सीरीज चल औगी हमारी दुसरी एलाहबाद हाई कूर्ड आरू को लेकर के एक हमारी टेस्स चल लए है जिसमें छह टेस्ट है इन टेस्ट ऑणलाइन हमारे प्लेटफॉर्म पर होते हैं दस के दसों उसके बाद संपूर्ण ब्याक्षा सहीद दसों की PDF कुछ material अपनी तरफ से हम देते हैं ठीक है जो आपके exam oriented होते हैं तो ये सारी जानकरिया आपके लिए रही PDF notes के मादिम से हम आपको अलग देंगे material solution अलग देंगे पूरा का पूरा PDF के मादिम से और ये सिर्फ आपका 199 है 945 0006 007 पर चाहे आप ASC RO के टेस्टरी लेने चाहरे हैं इस पर WhatsApp कर सकते हैं कॉल कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं ठीक है तो ये important चीज़े रही दोस्तों अब मैं देर ना करते भी है सुरवात कर रहा हूं से रीज की कुछ चीज़े हैं के बारे में कुछ अलग आपको देने की कोसिस करता हूं जो EP SSC से सम्मंधित हो ठीक है मेरा ये प्रयास रहता है मैं खुद रिसर्च कर रहा हूं इस चीज़ पर 2019 में जो पेपर्स हुए उन सभी पर प्रयास करता हूं सारे कोस्टन्स बना दूँ एक आद कभी कोई गलती है अगर आपको पीडियम में मिलती है तो उसके बारे में आप जरूर कमेंट कर सकते हैं मुझसे बात कर सकते हैं ठीक है आप टेलिग्राम चैनल पर आईए ग्रूप में आईए अगर जो है कमेंट करते हैं अनी जो help चारे और बाकी अगर लिख नहीं रहे हो तो बोलते रहो ये वीडियो देख रहे हो हां नहीं बोलते रहो जहां बैठे हो लेटे हो कुछ भी कर रहे हो बोलते रहो ठीक है तो इससे क्या होगा आपका concentration बहुत होगा अगली चीज़ दोस्तों अगर आप मुझे follow कर रहे हैं तीम पर इच्छा प्लस को follow कर रहे हैं तो इसी चैनल को पूरी तरीके से follow करिए जूनियर असिस्टेंट 800 प्रशनों में मैं जहां तक कोसिस कर रहा हूं इससे बाहर कुछ नहीं होगा कोई नोर्स पड़ रहे हैं तो नोर्स से जादा मैं आप बताने की कोसिस करता पूरा फुल रिवीजन है आप देखोगे अभी आप समझ जाओगे जो लोग पुराने हैं वो इसी चीच को समझ रहे हैं और आप लोगों के तो जो है कमेंट्स हम लोगों को थोड़ा मोटिवेट करते ही रहते हैं ठीक है तो एक बार मैं सभी का फिर से स्वागत करता हू और नए प्रशनों को लेकर आप से आगे बढ़ता हूँ पहला प्रशनी स्क्रीन पर महान विक्तियों में भहती वस्तियों के प्रती क्या पाई जाती है यहां पर आपको फिल करना है पहला विकल्प है निरलेपतता दूसरा है लेपतता तीसरा है नेस कपड़ता चौथा ह लेकिन करते रहो यार बोल लह तो बोलते रहो कौपी पर लिख रहो तो लिखते रहो अंत में आपको एक बार बता देना है इतने सर आर है कि सेक्षन में मुझे मेंनत करनी है यह अनि जो सुझाओ चायते है वो टीम आपको देगी इसमें निरलेपतता आप सही जबाब है जिनों ने आप्शन ये चुना है, उनको 0.50 मार्क्स मिल जा रहे है, प्लस, और जिनों ने गलत चुना है, उनका नेगेटिब भी होगा, ये भी ध्यान लखना, दूसरा प्रश्णी स्क्रीन पर, खर शब्द का निम्न लिखित में से एक अर्थ नहीं है, गधा, बार, तिनक राक्षस, इन चारों में से जबाब फटा फटा कमेंट करो, जो लोग देख रहे हैं, दोसरी चीज़ दोस्तों, ये चैनल को आपको सब्सक्राइब करना ही करना है, दोस्तों को भी सेर करना है, ठीक है, मैरी रिक्वेस्ट मान लो यार, इतनी, ठीक है, या जो भी आप राक्षस, इसका अर्थ नहीं होता है, खर सब्द का, खर दूशन पर मत जाना, ठीक है, राच्छस अर्थ नहीं होता, कवी का इस त्रीलिंग सब्द क्या है, मैंने वरतनिया चारों सही करम में नहीं डाली है, आपको यहां से चूच करना है, और फिर जबाब देना, कवीत कवीतरी, कवीतरी, क्योंकि इस तरीके के क्वेस्चन फॉर्म हो रहे हैं और आप गलती कर देते हो, इसलिए जिनोंने विकल्ब चुल लिया है, इसमें से C, उनके होते हैं जबाब सही, कवीतरी का सुद्ध रूप यह है, चौथा प्रशन आपके स्क्रीन पर, आँखों मे गड़ना मुहावरे का अर्थ क्या है, ठीक है, गौर से देखना, मन में खटकना, सहन न कर पाना, वस्तु को पाने की, उतक्रिष्ट लालसा, ठीक है, यहां लालसा होना चाहिए, उतक्रिष्ट लालसा रखना, चारों में से जबाब आपकी सही जबाब, कमेंट कर दो फड करना है, अगला प्रशन पांचवा, उन्मूलन का भिलोम सब्द क्या है, उन्मूलन, विशलेशन, रोपान, संसलेशन, इन चारों में से जबाब आपको कमेंट करना है, क्या है सही उत्तर, बताएं, इसमें रोपड जिनों ने चुना है, वो एकदम सही है, तैयारी सही दि अंत्याचरी, पूझ जिनिये, तदो प्रांत, कवीत्री, इन चारों में से बताना है किसकी वर्तनी असुद्ध है, तो कवीत्री मैंने पहले ही अभी बताया, तो ये तो आप निगलेक कर सकते हो, तीन में से बतादो, चलो बताओ भई, कमेंट करो, बोलते रहो, कुछ भी करो भई, इन में से बताओ, अंत्याचरी चुना, तो चुना, बिल्कुल सही होते हैं, 0.50 माक्स आपको मिलते हैं, ठीक है, एकदम, और दूसरा ये पूझनिये नहीं, पूझनिये होता है, इसकी सुद्धवर्तनी, तदो प्रांत नहीं, तदो प्रांत होता है, ठीक है, त इसका जवाब आपको देना भी चाहिए, ठीक है, सात्वा नमबर आपको दिख रहा है, स्क्रीन पर, इसका जवाब भईया दे दू, लडगा भूंक से अधमरा हो गया था, तुम्हें अपना भला बुरा स्वैम सोचना चाहिए, विवाह संबंद में उच नीच देखना प पहला वाला विकल जिनों ने चुना अधमरा, यानि आधा है, जो मरा, ये कर्मधारे समास का उधारण है, अन्नी में देख लो भला बुरा, ये भी कही न कहीं, दौन्द समास उचनीज, दौन्द समास दिया बाती, ये भी कही न कहीं, अब जो है, दौन्द समास के ही अंत इसके लिए मुझे इस चीज को चुनना पड़ा ताकि आपको जबाब बता सकूँ और आप दिमाग में रख सके आठ्वा का जबाब जिन लोगों ने चुना है विकल्बटी वो होते एकडम सही देखो अलुक तत्पुरुस क्या होता है यह समास में पूरपद की विभक्ति क जो है अलुक तत्पुरुस अस्प्रिश्य शक्द में बिलो मार्थक बनाने के लिए किस उप्षर्ग का प्रियोग करेंगे आप लोग बताओ नी अनू आ क्रू कू इन चारों में से जबाब आपके आने चाहिए भईया फटा-फट कमेंट करू इसमें से सी होगा ठीक है आ अगर आप लगा दें तो बन जाएगा आ अस्प्रिश है और इसका जवाब बिलों बन जाएगा ठीक है दसमा नंबर प्रश्ण तुमने घाया होगा मैंने काल से संबंदित प्रश्ण उठाएं हैं काल बहुत ज़्यादा जरूरी है ब्याकरणी कोटी है यूपी देने की कोशिस करो क्योंकि वहां 60 प्रश्णों को करने के लिए समय आपके पास कम हैं दोस्तों 10 नंबर का 10 नंबर का विकल्ब डी सही होगा तुमने गाया होगा ये संदिक पता नहीं है कि हां 100% है होगा अनुमाल लगा रहे निकट भूत में कारी व्यापार की शंपन्र चारों में से बताओ ठेक है इन चारों में से कौनसा जबाब होगा बहुत अच्छे प्रश्ण है आप खुद देखो गए तो आपको लग जाएगा आश्न भूत होता है कि अगर निकट भूत में आपको कारी व्यापार की संबन चारों में से बताओ 12 नमबर प्रश्णी स्क्रीन पर अग का अर्थ क्या है पाप अचल आगे शमुदरी इन चारों में से बताओ अग का अर्थ क्या होता है इन चारों में से बताओ अग का अर्थ होता है अचल यानि बिकल फैले बी सही जिनोंने बी चुना 0.50 मार्क्स एड होते विए अगले कम में बढ़ते हैं अगला प्रश्न तेरा नंबर स्क्रीन पर अतिथेई का अर्थ क्या होता है आने वाली तिथी, आने वाले महमान अतिथी की सेवा जिसके आने की तिथिना और निम्ण में से जबाब फड़ा फड़ाओ फड़ा फड़ाओ जबाब दो इदेश्टेर पुरस्कार इन चारों में से बताओ कौन सा सब्द आपका सुद्ध है इसमें से डी विकल जीनों ने चुना है पुरस्कार में साधारार्शा होता है ये सही है पुरस्कार ये कई जगा लिखा मिलेगा ये गलत होता है मनायोग नहीं मनोयोग होता है समझ गये ना चारों चौदा नंबर के बाद 15 नंबर गमन सब्द को विपरार्थक बनाने के लिए आप किस उपसर का प्रियोग करेंगे बहुत अच्छे प्रश्णों का आज कलेक्शन है उप आ प्रति अनू इन चारों में से जबाब पड़ाफट बताओ कौन सा है 15 नंबर जी से हिंदी सब्दार है तो आज अश्चे प्रश्णों को सामिल कर लिया है मैंने अलॉट्मेंट का पारिभाशिक सब्द क्या है देना आवंटन पाना हिस्सा इन चारों में से बताओ कौन सा विवाग इलाट हुआ तो पूस्ते नहीं है निम्न में स्वाड का प्रयावा प्रयावाची नहीं है कंचन, कनक, हेम, किंगिन इन चारों में से बताओ कौन सा सोना का प्रयावाची नहीं है स्वाड का प्रयावाची नहीं है बताओ भया फटा फट बताओ ये छटी सीरीज है दोस्तों अगर आप पहली बार इसीरीज को देख रहे तो पांच पहले व प्रयायवाची नहीं है पाकी तीन जो दिये हैं वो है केदार निम्न में से किसका प्रयायवाची है भाईर्शणी व्येंस बेशनों को बोलते हैं जनार धन ठीक है अच्छा अगला जो दिया है इंद्र को बोलते हैं पुरंदर समझ गए ना उन्नीस नमबर प्रशनी स्क्रीन पर धातू योगिक धातू की रचना कितने प्रकार शे होती है दो ती चार पांच बिकलपी इस प्रकार है आपको जबाब चुनना है 19 नमबर का जबाब आपको देना है 19 नमबर का जबाब बिल्कुल सही जिन्नोंने 20 रखा है योगिक धातू की रचना तीन प्रकार से होती है कौनसी पहले तो धातू में प्रत्ते लगा के बना दो थीक ह जब धातु में प्रत्य आप लगाओगे तो इसे अकर्मक भी बनती है और सकर्मक भी क्रियाएं बनती है अकर्मक और सकर्मक ये दोनों क्रियाएं बनती है दूसरी बात है कि जैसे इसमें दूसरा कौन सा प्रकार होता है जब दो धातु को सैंक्त कर दो तो सैंक्त क्रिया यह यहां से बन जाती है धातू को सिंग करने पर तीसरा जो है तीसरा जो आपका होता है संग्या या भीशेशन से नाम धातू बनती है संग्या भीशेशन हो गया तो इनसे नाम धातू की रचना होती है दोस्तों ये तो मैं अभी चला ही रहा हूँ क्लास में पढ़ाता हूँ वो भी आपको मिलेगा तो उसके लिए परेशान नहीं होना है अनी जो भी मेरी सबजेक्ट होंगे उनके भी लेक्चर आपको मिलते रहेंगे जवाब बताओ, शकर्मक क्रिया के परिवासा, यूपिट्र पलसी इस बेस पर बहुत चल लए है, तो 20 नमबर का जबाब B, क्रिया के ब्यापार का फल करता पर पड़ता है, और यहीं होती है सकर्मक क्रिया, अगला प्रशनी स्क्रीन पर, शकर्मक, अकर्मक, द्विकर्मक क् सहाय क्रिया के ब्याद, इन चारों में से जवाब आपको चुनना है, और जवाब सही होते है, B, यानि क्रिया का ब्याद, समझ गए न, ठीक है, 21 नमबर के बाद 22 नमबर सैंक क्रिया बनती है, किस से, चलो बताओ, सैंक क्रिया क्या दो से अधिक धातों के मेल से बनती है, या दो से अधिक सकर्मक क्रिया के मेल से बनती है, दो से अधिक अकर्मक क्रिया के मेल से बनती है, या दो से अधिक प्रेडार्थक क्रिया के मेल से बनती है, तो 22 नमबर का जवाब आपको, पहले जवाब तुम मैंने बताया नहीं, आपने हम बढ़ गए, तो इसका टाहिता है ठीक है जरुमस से जबाब बताओ कर्मक्रिया कॉन सी है बन से बाभ भरता है यह कर्मक्रिया का उदारण 24 नंबर प्रेश्ण स्क्रीन पर निर्धन में से संदीय शार agu सुर बेंजन या उपिप्त में complaint से तीन स anti बताओ भीया फड़ाफ़ जवाब देते रहो यार थोड़ा सा मेरा भी मन लगा रहता है ठीक है अब दिन में तो चलो स्ट लेता हूं रात में भी आकर आप लोगों सोट करता हूं कोशिस करता हूं कि मिल जाये भीया ठीक है तो थोड़ा सा जो हमेंट देते रहो अच्छे- हटेगा तो यहाँ पर रा हो जाता है तो यह निर्धन बन जाता है समझे ना अगला प्रशन है पचीस नंबर नमस्ते सब्द का संधिविछेद बता हो है नमाधनस्ते नमस्धंते नमाधनस्ते ठेके बताओ इन चारों में से क्या होगा नमस्ते का सही संधिविछेद बता द इसलिए नमादंते होता है नमस्ते का सही संद्य विच्छेद। पंच आनन पांच है आनन जिसके तो ये तो समाज का उधारण हो गया और संद्य करोगे तो पंच धन आनन बना दोगे समझ गये ना चलो 27 नमबर व्याख्या बहुत आराम से सुनना ठीक है नोट्स वगेरा मैं बता रहा हूँ कि आपको पढ़ने जरूरत नहीं अगर 800 बोले तो बोलो कि हाँ ये होगा जहां बैठे हो लेटे हो कहीं भी हो यार ठीक ठंडी का मोसमय रजाइम हो बोलते रहो 27 नमबर बताओ 27 का होगा भी सिरदर्द में तत्पूरुस समास होता है सिरका दर्द समझ गये ना 28 नमबर नारियल सब्द का तत्समरूप बता दो ना 28 सही करने पर गलत कर दोगे तो मैं कैसे दे दूंगा 28 नमबर बताओ 28 का जबाब चुन रहे हो ए तो हैं आप सही सही दिसा में जा रहे हो ठीक है तैयारी अच्छी है इनमें से बिदेशी सब्द बता दो भई या राष्ट्र निरंतर व्यक्ति दौरान इन चारों में से ब पाऊंगा देखो दोरान फार्सी भासा का सब्द है ठीक है दोरान फार्सी भासा का सब्द है तीस नमबर प्रश्ण वाक्यों से संबंधित डाला है सुद्धवा की बताना है हम तो अवश्य ही आएंगे वाव या तब साइद यह काम जरूर हो जाएगा यह कविता अनिके तब सायद यह काम जरूर हो जाएगा अरे तब यह काम जरूर हो जाएगा तब सायद काम जरूर हो जाएगा ऐसा बोलते हो ठीक है तब यहां काम जरूर हो जाए तब अगर देखो सायद लगा दोगे तो जरूर हटा दो तब यह सही होगा इस बात के कहने में किसी को संकोच नहीं इस बात को कहने में के नहीं को समझ गए ना चलो 31 नमबर बता दो फिर से मैंने अंग्रेजी से हिंदी बैलेट का सही हिंदी सब्द क्या है मत पत्र, परिपत्र, सूची पत्र, आवेधन पत्र इन चारों में से जबाब बताओ भईया बताओ बताओ जल्दी बताओ यार 31 नमबर 31 नमबर अ, मत पत्र, बैलेट का अर्थ होता है मत पत्र कहते हैं, बैलेट चुनाओ भईया आप तो EVM वाला सहारा है सुद्ध बाकी के सही विकल्ब चैनित करिए कमीज तो सिल गया लेकिन बटन लगना है अभी ठीक है कमीज तो सिल गया पर बटन नहीं लगा कमीज तो सिल गया पर बटन लगने बाकी है कमीज तो सिल गयी है लेकिन बटन अभी लगने है तो D अगर चुनने हो तो होते हो सही 0.50 लेलो हमसे ठीक, दिल खोल गे नमबर बाट रो बस सही करते जाओ प्रतेक प्रशन के नीचे चार विकल्प दिये हैं का जबाब बताओ भी आ 33 नमबर का जबाब है C कुंदन का आर्थ होता है सोना समझ गए? कौन सा? खर्राटे वाला नहीं सोना मलब सुनड समझे? तो चलो 34 नमबर प्रशनी स्क्रीन पर आपके मैं पूरी तरीके से दिखा रहा हूँ और कंप्यूटर महराज स्क्रीन पर दिखा दिये हैं चलो इसमें से बताओ किसका उच्चारन स्थान के आधार पर मुर्धनी वेंजन है गागा, जाजाड, डाढ़ा, पाफा इन चारों में से बताओ मुर्धनी मुर्धनी वेंजन कौन सा इन चारों में से बता दो भाईया, फटा फट बताओ यार समय नहीं है, समझ जओ यूपिटर बलसी पेपर दे रो, फीलिंग मैं पूरी भाईय दूँगा आपको प्रस्न ऐसा बना दिया है मैंने, कि आप देखो के तो आपको लगेगा सही एकजाम में बैठे हो 34 नमबर का जबाब बताईए डाढ़ा चुनने हो तो मुर्धनी है ठीक, जीव कहां गई आपके मुह के ऊपरी छट को छूगई, तो समझ जओ क्या है ठीक है, ये मुर्धनी विंजन का उदारण, 35 नमबर स्क्रीन पर मैंने दे दिया है और जबाब आपको आना ही चाहिए, 52 क्या कहलाते है नासी की वहिया की मुर्धन की ओष्ट की कंठ तालबी, चार में से बताओ ठीक है 35 नमबर बताओ दोस्तों, जबाब दो 35 का उत्तर क्या ओष्ट होता है, पा, फा, बा, भा, मा दोनों और टकराए समझ गए ना, बोलने पर तो समझ जाओ वही है हिंदी वर्ड़ा माला में है, बहुत बढ़िया प्रश्ट स्वरतंत्रिये काकली विंजन कौन सा है कुछ लोगों को हो सकता है यह पहली बार मिले, रा, घा, त्रा, हा इन चारों में से बताओ, काकल या कैकल लिवन्ड क्या है चारों में से जबाब दो हा चुना है, हा को काकल लिवन्ड कहा जाता है ठीक है, काक गार्थ कंठ होता है हा बोलोगे तो कहां कंठ साही तो आ जाएगी लुंठेद बेंजन बता दो यारा लावा ठीक है यारा लावा में लुंठेद बेंजन क्या है अब ये भी सब्ध थोड़ा सा नया है लेकिन जो लोग पढ़ रहे हैं वो समझ रहे हैं ठीक है इन चारों में से 37 का जबाब बताओ भाईया 37 का जबाब चुनने हो B तो ये लारा वाया साशा जाजा काठा तापा कटप्पा नहीं लिखा और फिर फाजा छैक है इन Expert बताओ आप बोले जैसे लाग जा और ये जा लिखा है जगम जञ्जीर जुलूस जब बोलते हैं न तो ये जा आता जा नहीं समझ गह嗎 तो इसको बोलने में थोड़ा सावाज रगड रही तो संघर्जी यहीं हो गया चलो कौन सी रचना मैचली सरन गुप्त कृत नहीं है इनके द्वारा रची नहीं है जैद्रच वद्म यो सोधरा नील देवी साकेत जो नहीं जानने हो वो कन्फ्यूज होने लगेंगे यह रचना से सम्बंदित सवाल ऐसा होता है कि कन्फ्यूजन देने लगता है तो 49 नमल का जबाब बताओ भया सी नील देवी इनकी रचना नहीं है और तीनों के तीनों जो हैं यह इनकी रचनाए है ठीक है तो नील देवी किसकी रचना है यह भी बताओ नील देवी की रचना यह है उनकी हरिशन्द की भारतेंद हरिशन्द की नील देवी जो रचना है यह भारतेंद हरिशन्द की रचना है चलो भया पीडिया बहुत ध्यान से इसकी पढ़ना पत्र लेखन में संबोधन किसे कहा जाता है, प्रेसक का पता हाँ चिये, प्राप्त करता के पते को प्रेसमान या सने को, संबोधन किसे कहते हैं, बताओ भईया, देखो मैं फिर से बता रहा हूँ, पत्र लेखन आज के यूपी ट्रिप्लसी में अगर पढ़ नहीं रहे हो, आपका तो सलेबस महीं है, हिंदी परिग्यानियूम लेखन चमता, तो लेखन चमता यानि पत्र लेखन चमता, इसके लिए मैं टीजी टेलिग्राम पर भी आपको एक पेडियाप्ट दी है, ठीक है, नहीं मिली है, तो टेलिग्राम चैनल से जुड़के उसको अप्लोड कर दूसरी चीज, बीडियो मेरा एक लेक्षर पत्र लेखन पर पड़ा है, 40-45 मिनिट का, इसको देख लो, बस कल्यान हो जाएगा इसमें, 41 नंबर का जबाब बता दो भईया, 41 नंबर का जबाब है, प्राप्त करता के प्रति शम्मान या स्ने दर्साने के लिए संबोधन, संबोधन का और कोई आसा नहीं होता है, भाई लिखोगे पूज, पिता जी, आदर्निय, गुरु जी, कुछ तो लिखोगे, तो ये संबोधन क्या हुआ, सम्मान दिखा रहे हो, अगला है 42 नंबर हिंदी के अतरिक्त कौन सी भासा देवनागरी लिपी में लिखी जाती है, बताओ इन चारों में से, सिंदी लिखी जाती पंजाबी, बांगला, नेपाली, नेपाली वहिया इसी में लिखी जाती है आपके, देवनागरी लिपी में, बाएं से दाएं जो लिखी जाती है समझ जाओ, क्या है देवनागरी, सितंबर मास में दसवाब 20 हिंदी सम्मेलन भारत के किस सहर में आयुजित किया गया था पुराना परशन है तो हम कहें पूछ ले देखे यादवाद है आप लोगों को नागपुर में भोपाल नहीं दिल्ली जैपुर बताओ इन चार में से जवाब दो फटा फट ठीक देखो दसमा वाला ये वहाँ हुआ था भोपाल में भोपाल में हुआ था महीना चला था सक्टमबर का ठंडी अरे उतनी नहीं 2015 की बात है ठीक है तो ये 2015 की बात है भोपाल में हुआ था दसमा वाला विस्विंदी संबहिलन चोवालिस नंबर निरालंब सब्द में बिछेद बताओ, निराधन आलंब, निराधन आलंब, निराधन आलंब, अलंब और निरधन आलंब, इन चारों में से बताओ, हम तु नहीं बताने जा रहे है, 44 नंबर का जबाब बताओ, निराधन आलंब करोगे ना, ये बिशर के संदिका उदारण ह तो नीधन आलंब बन जाता है निरालंब नीधन आलंब कल इसे पॉइंट पॉइंट फाइफ जिरो ले लो ठीक है इनमें पौन स्वर संदिका उधारण है पन है कि नमस्कार है कि मनोहर के सईयोग है नमस्कार मनहर पहले ही बता दिया बिसर्ग स gesch्जोंग भी यह संधनी योग बनता है स्वरसंदी पावन ही बनती है पोधनान करोगे तो पावन बन जाएगी और यह उदारन किसका है आयादिसंद का उदारन है ठीक है चलो अगला बता दो 46 नंबर है महेश्वर सब्द का सुद्ध संधी रूप कौन सा होगा महेधन इश्वर महाधन इश्वर महाधन इश्वर महाधन इश्वर महाधन इश्वर इन चारों मसे बताओ विकल सी चुने हो तो सही यह 0.50 ले जाओ दिल खोल कर नंबर बांट रहा हूँ आज ठीक है सही करने पर देव जो महान है या किस समास का उधारन है ततपुरस अबेई भाव कर्मधारे दुन देव जो महान है बहुत बड़ी है मैंने लाइन लिखी है 47 नंबर का जबाब बता दो और सी चुन रहे हो तो एकदम सही है लेकिन महादेव आगे अगर पूछ लिया तब अब यहीं से अब आप उप्यक्षा मत करना चलो बताओ 48 नंबर 48 नंबर से क्या है सी विकल्ब सही है योगदान में जो है ततपुरस समास है समझे अगला बताओ नीचे दिये गए विकल्बों में से तत्सम सब्द का चैन करें आम्र दूद सहीद खिड की इंचारों में से बताओ आम्र एकदम सही है इसका तद्वों आम होता है बाकी ये खिड़की वाला तो वातायन होता है बार बार बोलता हूं UPPCS भी बोल दिया इससे पहले भी सीरीज में तो जो लोग हिंदी की सीरीज मेरी ये देख कर गए होंगे UPPCS से पहले तो मुझे नहीं लगता है ए पचास नंबर कहता है कि दिये गए विकलपो में तद्वो सब्ढ़ का चैन कीजे बैंक अमीर अगनी मुह इन मेंसे तद्वों आपको बताना है कौन असा सब्द है कि 50 का डी मुह सब्ढ़ होता है इसका जो है तद्सम होता है मुह और मुह कुंछ जो है ये तद्वों तत बहुत सोता है मिन सोना कॉन सी क्रिया कर्मक शकर्मक प्रेनर्ण अर्थक सहायक इन्चारों मैंसे बता हुजश अगर आप बहुत सोता है आप इसमें कहीं सहायक लग नहीं रहे 5 नंबर 5 नंबर B कि A एक्षान नमबर का जबाब अगर आप चुनने हो B तो सोना जो है अकर्मक क्रिया है समझ गए ना अगला है घोना दोड रहा था इस वाकि में क्रिया बताओ बहुत बड़ियाँ घोना दोड रहा था इंचारों में से बता दो कौन सी इसमें जो है तेजी से नहीं चल लाओं मैं एकदम एकदम आपको लग रहा होगा कि आप एकजाम में बैठे हो इसलिए ऐसा बता रहा हूं कमल सब्द का प्रहवाची सब्द बताओ अर्बिंद है मदन है मैंक है अचल है इन चारों में से जबाब बताओ तेरपन नंबर तेरपन नंबर त समझ गए ना अच्छा चलो मदन का भी बता दो ना तो मदन कामदेव का होता है मदन जो है यह कामदेव का होता है अच्छा मैंक की बात किये जाए तो मैंक होता है उसका चंद्रमा का भी और अचल का अगर मैं बात कूँ तो इस्थिर का प्रहवाची है समझ गए ना चारो प्रकास रश में मयूरीन कौन सा किरण का इसमें से प्रायवाची नहीं है 54 नंबर जबाब बताओ भईया 54 नंबर जबाब आपने दिया है डी तो डी एकदम मयूरा लग है भाई ये मोर का प्रायवाची होता है 55 नंबर भाड जोगना का अर्थ बता दो अनाज भूनना काम बिगाड़ना महमूली कमाई करना बेर्थ समय नस्ट करना अब देखते नहीं भाड जोगता है जिससे क्या बड़ियां इस समय मक्के भुनवालो बड़ियां जो है चबाओ तो भाड जोगना 55 नंबर बताओ भईया 55 नंबर का विकल्ब डी चुन रहा है हो तो सही है प्रति योगी जो आपके चात मित्र हैं जो कही न कहीं लगातार अलग इधर उदर भटक रहे हैं सही जगे पर नहीं ये ये यूपी ट्रेंड पर नहीं है टीसी एस के पैटर्न को नहीं समझ रहे हैं वो कहीं न कहीं भटकाओ की स्थित में है तो उनसे आप बहुत आपको खुद एहसास होगा कि हाँ मैं कुछ कर रहा हूं आपके लिए लंगोटी में फाक खेलना पहलवानी करना ब्रह्मचारी होना ठीक है और अगला होता है दरिदृता में आनंद बनाना इन चारों में से बताओ लंगोटी में फाक खेलना का आर्थ क्या है देखो पहल रित्ता में आनंद मना रहा है उसके पास पहनने कुछ नहीं है तब ऐसा हम जो है विलोम उसके लिए यूज कर सकते संसकार सब्द में उपसर्ग बता दो भाईया शम सं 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 चारों में से बताओ फटा फट जबाब दो यार जबाब देते रहो अच्छा लगता है हमें ठी पहला सब्द बना सम जबाब मिल गया सम टेक पुरोहित में उपसर्ग बता धूं अगर कर दिया पुराई धन ही तो आप होते हैं विजेता और कुछ दूसरा कर दिये तो गलत तो पुरा उफशर्ग है इसमें और हित जो है मूल सब्द है उनसर्ट नंबर आपके सामने समुहर्ख प्रत्ते नहीं है दिमाग लगाओ लोग गण वर्ग प्रेस इन चारों में से कौन सा anyhow समुहर्ख प्रत्ते पूछाए मैंने ठीक है समूह अचक प्रत्य 69 नंबर का जबाब दो 69 नंबर का जबाब कुछ मित्र हमारे दे रहे हैं ठीक है तो अगर आप जबाब किसमें से इन चारों में से जैसे लोग भी बोलेंगे तब भी वहीं होगा अगर आप चुनने हो इसमें से D तो D इसमें नहीं सामिल होगा 60 नंबर का है निम्न में से किस सब्द में प्रत्य का प्रियोग हुआ है तो विकल, अकल, पुलक, धनिक इन चारों में जो है तो इन में से किसमें प्रत्य का प्रियोग हुआ है अब बताओ भईया तो किसी ना किसी में अगर एक ही विकल्प ऐसा होगा जिसमें ऐसा होगा धनिक सब्द आप उठा लो ठीक है धन धन एक लगा दो तो आपको मिल जाएगा आपका जबाब जबकि विकल्प पूले कि ये सब कहीं न कहीं उपसर्ग से बने हैं अगला क्या रहा है कि इस बाकि में बिराम चिन का उचित प्रियोग नहीं हुआ है पूछा जा रहा है तो मैंने का मैं भी पूछूंगा ठीक है क्योंकि भाई पैटर्न आपको दिखाना है तो हम कहें हम भी नहीं चुकेंगे देखते हैं आपकी तैयारी चलो बताओ मैं मनु एक सट नंबर का जवाब सही दे-दिया तो नमबर जरूर दूंगा ठीक है नमबर जरूर दूंगा भाई करोणो वाला तो चेक मैं के वी-सी वाला तो दे नहीं सकते हूं लेकिन नमबर दूंगा एकसर नंबर का जवाब influen कोना चाहिए जहां वाकी की गति अंतिम रूप ले विशार के तार तूट जाएं वहां किस चिन्ह का प्रियोग करोगे ठीक है योजग लगा दोगे अलप बिराम उद्धरन की पूर्ण चिन्ह इन चारों में से क्या लगा दोगे बता दो बासड नंबर बासड नंबर का जबाब बताओ बासड नंबर का जबाब डी जहां वाकी अंतिम रूप लेगा वहां एक खड़ी पाई खीज देते हैं ठीक है डंडा और यह होता है पूर्ण बिराम सब्दांस और शब्दों के मेल से जो रचना होती है वो क्या कहलाती है मूल सब्द योगिक उप्शर्ग प्रत्य इन च बताओ एक दो तीन चार बताओ यह जल्दी बताओ चौसर नंबर चौसर नंबर का जबाब अगर शुन रहे हो भी तो मैं दे दूंगा पॉइंट फाइप जीरो आपको माक्स ठीक हो आयो को भी देना पड़ेगा अगर ऐसा पूछ लिया अब यह बताएं कि कैसे तो एक ब बना दो प्रते जोड़ के बात बन गई आपकी और हमारी समझ गए ना चलो बहुत बढ़िया वहिया देवेंद्र का समानार्थी नहीं है इन चारों में देवेस नहीं वासो नहीं वांचा नहीं मदवा नहीं इन चारों में जबाब बताओ भी आपैसर नंबर का और मैं त चारों में मनोज का समानार्थी है देखो अब यहीं चीज होता है काम देव अभी उपर भी बताया है चलगला है प्रस्न पूरा दिखा दो यह जो है वाकी था उस वाकी को मैंने चार पार्ट में डिवाइड किया और आपसे पूछ लिया देखो यहां पर कह रहा है कि वाक पुलिस द्वारा तो चोरी होगी नहीं यहीं गलत हो ग joue वादाने बता दो operate मैंने आपके देदिया है निम लिखित में से कौन सी बुली उत्तरप्रदेस में बोली जाताई बांगरू हडाथी थीक है बुंदेलि कन्योजी इन चारू में से बताओ कौन सी बोली है अर्शाट बशल जबाब डी했다 कन्योजी अपने यहां बोली जाती है और तो इन में से नहीं बताओ, कौन सा जबाब सही है? देखते हैं, आज कौन महारती इसका जबाब सही देता है 69 नमबर, 69 का जबाब है C, जिनोंने चुना उनको मैं 0.50 दे रहा हूं अगला मैंने हिंदी पूछ लिया, ठीक है, अंग्रेजी सही है आपकी, तो हिंदी बता दू अप्लिकेशन में भी रेजेक्टेड, वाकी का हिंदी अनबाद बताओ आवेदन आश अविकरित किया जाए, आवेदन आश अविकार करें, आवेदन शविकार ना करें, आवेदन आश अविकार किया जा सकता है बोलो अप्लिकेशन में भी रेजेक्टेड इसकी सही हिंदी मतलब डी विकल्ब चुनने हो तो ले जाओ खुला माक्स ले जाओ निमलिखिन में से कौन सा सब्द इस्तरी लिंग है देश नगर दीव जील इंचारो मसे बताओ लिंग से समद्दी सवाल होते हैं तो मैं सवाल दूंगा एक अत्तर नंबर का जबाब अगर विकल्ब डी चुनने हो जील तो ले जाओ माक्स एकदम खुले बढ़ियां कर रहे हो बहुत बढ़ियां पढ़ रहे हो ऐसे ही पढ़ते रो लगाता है सेलेक्शन कोई रोग नहीं पायागा उत्पत्त की आधार पर सब्दों क जबाब मैं जानूँगा मैं भी सही बताऊंगा का है परिशान हो 2022 नंबर का जबाब बताओ पहले 22 नंबर का जबाब देखो अगर सी चुन रहे हो तो सी तो भाईया विल्कुल नहीं होता यह उत्त्पत की आधार पर नहीं रचना की आधार पर बनते हैं अगला है आपका 73 नमबर थोड़ा सा जूमिन कर रहा हूँ ये दिख गया पूरा वाला इसमें कहरा है आ के बाद अगर E है और उसका मेल हो गया और A की मात्रा आ गई तो परिवर्तन को क्या कहोगे गुण कहोगे वन कहोगे आयादी कहोगे याण कहोगे चारों में से बताओ जहाँ पर सिंगल मात्रा मैंने बताई है ये मात्रा हो या इसकी मात्रा हो तो गुण संदी आँख बंद करके मान लेना और मार के चल दियना ठीक है बाकी तो निपट ही लेंगे आयों से हम लोग अगला है निमलिखित में से महादेवी बर्मन द्वारा लिखित रेखा चितर कौन सा है बहुत बड़ी हां बड़ी हां प्रशने डाले हैं कि आराम से कनफ्यूज हो जाओ रेखाएं और चितर रेखाएं बोल उटी अतीद के चल चितर रेखा चितर रेखाएं चितर कौन सा है महादेवी बर्मन ने लिखा है 74 नमबर और जब आप कुछ दोस्तों के आ रहे हैं तो C अगर चुन लिए हो वह या तो सही है अतीद के जो चल चितर हैं ये इन्हों ने ही लिखा है समझ गए ना चलो अगली तरब बढ़ रहे हैं 75 नमबर और 75 नमबर मैं प्रश्ण थोड़ा सा छोटा करना हूँ क्योंकि ऐसा प्रश्ण मैंने सामिल किया है कि थोड़ा सा आपको समझने में भी अच्छा लगे और मुझे बताने में भी अच्छा लगे चलो प्रश्ण दिख गया ना ठीक है अब बताओ संग्या के भेज से सुमेलित करना है बहुत सोच समझ के जवाब देना जुलाई मैंना कुझ पानी इधर चार मैंने आप्शन दे दिया ब्यक्तिवाचक जातिवाचक द्रबीवाचक समूवाच चलो को समय दे रहा हूँ आराम से सोच लो फिर कमेंट करो जवाब अपना इन चारो में से 75 नमबर जो है आराम से सोच लो फिर बताओ कुछ लोग सोच भी लिये होंगे कुछ लोग अभी मिलान कर रहे हैं बताओ फड़ापड बताओ इन चारों में से बताओ देखो जुलाई जो है ये बेक्ती वाचक संगिया है ठीक है तो डी मिल गया वैसे मार सकते हो अगर 75 नंबर डी एक ही विकल मिला ठीक जुलाई बेक्ती वाचक संगिया है मैना जो है ये जाती वाचक संगिया है कुझ जो है कुझ को किसमें रखोगे समूह में ये पानी को कर दो द्रबी वाचक में तो समझ गए ना 76 नमबर तामसिक का बिलोम आपको बताना है क्या होगा सात्विक होगा आभय होगा ठीक है कि आपका द्रेण होगा कि आपका सामिस होगा बताओ तामसिक का बताना है तो तामसिक का बिलोम इसमें से क्या होगा बताओ छेयत्तर नंबर अगर जबाब चुन रहे हो तो मैं दे दूंगा फुल माक्स मैं नहीं रोकने वाला सात्विक होता है देखो सामिस का बिलोम आपका ये एक बार पूछा भी ये निरामिस होता है सतत्तर नंबर का जबाब कौन सा रूड सब्द नहीं है इन में से इस्तरी नहीं है कि पत्थर नहीं कि देवता नहीं कि महरसी नहीं चारों में से बताओ चारों में से सतत्तर नंबर का जबाब आपका आना चाहिए ऐसा मुझे आप से अपेच्छा है और अगर आप विगल चुन रहे हो D. महरसी क्योंकि महरसी योगिक सब्द है जब आप करोगे महाधन रिसी तो बन जाएगा महरसी समझ गए ना? महाधन रिसी करोगे आ का मिल रिसी हो रहा तो अर बन जाता है अगला नमबर है ठत्त नमबर किन तत्यों की व्याकरण के अंतरगत आवश्यक रूप से विवेचना की जाती है ठीक है वर्ड शब्द वाक्य पुरोक्त सभीन बताओ फड़ाफट बताओ व्याकरण के अंतरगत किन तत्यों को सामिल किया जाता है और जबाब आपके अगर 78 के बनते हैं दी तो आप समझ जो देखो व्याकरण के तीन अंग है जो व्याकरण चलता है हिंदी व्याकरण इसके तीन अंग एक तो आपका पहला बन जाता है वन विचार दूसरा बन जाता है शब्द विचार और तीसरा बन जाता है वा की विचा अगला है 79 नंबर 79 नंबर यह कह रहा है कि क्या बोला है करें संग्याय सर्वनाम के जी सरूप से किसी एन इस सब्द के सा संबंद या लगाओ प्रतीत हूँ क्या बोलोगे अपादान कर्मकारक करनकारक संबंद कारक इन चारों में से जबाब बता दो 79 का जबाब हमें चहिए संग्याय सर्वनाम के जी सरूप से अनिस सब्द के सा संबंद लगाओ मिल जाए उसको कौन सा कारक बोलते हूँ संबंद कारक बोलते हु 86 नंबर सवाल देखिए जी जबाब बताओ जिन संख्यायों के अंद में 3 होता है वो क्या होते हैं बताओ भीया जबाब दो यार मैं तो जबाब चाहूंगा आपसे देखो ये सब पुलिंग होती है अब देखो जैसे कौन-कौन सा है जैसे पात्र ले लो नेत्र ले लो छात्र ले लो ठीक है छात्र तो नहीं डाल सकते चात्र डाल सकते भी यह चात्राएं होगा तो इन सब के अंत में त्रा है पुलिंग होगी है ना बात सही हो गई 81 नमबर रमेश कल दिल्ली जाएगा इस वाकि में कल सब्द क्या है संग्या है क्रिया विशेशन है संग्या विशेशन है कर्म है बताओ चारों में से बता दो भईया 81 नमबर का जवाब क्या है इन चारों में से अगला कर्म लिखा है डीवी कल्ब में तो चारों में से बताओ क्या है 81 नमबर का जवाब बताओ देखो B चुनने हो क्रिया विशेशन तो एकनम सही चुनने हो नंबर में दे कर जाऊंगा, अगला है, 82 नंबर, 82 नंबर का जबाब आपको देना है भीया, अक्षी और अक्षी का सही सब्दिग में क्या होगा, बहुत ध्यान से देना, जबाब नहीं तो गलत करोगा, आज कलिए पूछ रहाई, पी ट्रिपल सी, आख वाली और आख, धु इसका 82 का, देखो, आक्षी का मलब होता है आख, और आक्षी का मलब होता है आख वाली, और यहां सिर्फ आक्षा लिख देता तो उसका मलब धुरी होता है, कन्फ्यूज मत हो ना, 83 नंबर, आरती और आरती शब्द का सही सब्द क्या होगा, पूजा के लिए दीपक और व ठीक है क्योंकि आरती का अरत होता है विराम जिस पर छोटी की माल और आरती का मल्ला होता है पूजा के लिए दीपक 83 नंबर प्रश्ण के बाद 84 नंबर स्क्रीन पर मूंगा का प्रहवाशी सब्द नहीं है प्रवाल बिद्रुम सरवरी रेक तमड़ी इन चारों में से बताओ कौन सा मूंगा का नहीं है अगर 84 नंबर का बिकल चुन लियो सी तो देख दम सही हो कि कि सरवरी होता है रात का बिलो सरवरी निशी ये सब राती के होते हैं 85 नंबर लड़ू खाये जाते हैं तो खाओ भईया ठीक है सेलेक्शन जब लेना तो हमें भी खिलाना करत वाच्ची करम वाच्ची भाव वाच्ची इन में से कोई नहीं चलो बताओ चारों में से 85 नंबर बताओ 85 नंबर का बी है करम वाच्ची लड़ू खाये जाते हैं लड़ू पर सारा ध्यान है अगला है 86 नंबर भाव वाची का देखो वाची पूछ राव्या करनी कोटी है तो मैं तो भाव वाची प्रियास करता हूँ कि सब कुछ बता दू आपको वाची 86 नंबर का मुझसे बैठा नहीं जाता राम से खाया नहीं जाता भाव वाची का प्रियोग बताओ भाव वाची धूप में चला नहीं जाता यह क्या है यह कहीं न कहीं कर्मवाची है गरीव सब्द में संग्याँ बता दू बहुत बढ़ियां प्रस्न है हो इतनी धड़ाके से गलत करूगे यह भी बता रहा हूँ जहां थोड़ी जल्दबाजी बताए ना वहाँ एकजाम में तो वहाँ ध्राक से गलत करके आओगे, गरीब सब्द में संग्या बताओ व्यक्ति वाचक है, जाति वाचक, भाव वाचक कि इन में से कोई नहीं कोई और है संगिया के 5 प्रकार है बताओ इनमें से 87 नंबर का जबाब अगर आपने सही बताया तो आप समझ जो कि एकदम अच्छे रणनीत पर हो 87 नंबर का अगर आपने जबाब बताया है तो कमेंट भी जरूर करना वीडियो में कि इसमें कौन सी संगिया है लिख देना 87 नंबर कोश्चन जबाब ये ठीक है मेरा सही है बताओ इनमें से 87 नंबर का डी सही होगा क्योंकि गरीब सब्द संगिया है ही नहीं भी या गरीब बिशेशन है गरीबी सब्द जो है ये संगिया है गरीब बिशेशन है समझ गए ना तो गलत की होगे तो संदिविछेद ठीक है सही सुपक धन अंत शुप धन अंत शुब धन अंत शुब धन अंत बताओ कौन सा है सुबंत का 88 नंबर जवाब दे दिये हो भी तो एकदम आराम से बढ़ी हां मौज में रहो क्योंकि आपकी तैयारी सही है ठीक है अगर आपने भी चुन लिया ठीक है सुबंत जो है इसमें जवाब करोगे सुप धन अंत पा का मिल जो है आ से कही न कहीं हो रहा है अंक्षे हो रहा है और चुकि स्वर से हो रहा है और उससे पहल जो है पा का मिल जब यहां हो रहा है तो ऐसी कंडिशन में उसी वर का तीसरा बंजन यहां बा आ जाएगा यह ब प्रदूशन से बचना चाहिए, प्रदूशन को हानी पहुचाना आज की बड़ी समस्या है, बताओ चारू में से, जबाब दो, डिजाश्टर टूशन से बड़ी समस्या है, बताओ इन चारू में से कौन सा जबाब साइए, बताओ इन चारू में से कौन सा जबाब साइए, बताओ जबाब दे दियो बहिया, सी, तो आख बंद करके एकदम हो जाओ खुस, 0.50 ले लो मेरी तरब से खुजी-खुजी, ठीक है, आज नमबर बांट रहा हूँ, अच्छे कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो, देखो बईया, प्रश्ण का लेबल ऐसा है ना ये, कि आपको खुद से भी लग रहा होगा, कि हा बहुत बढ़ी हाँ प्रश्ण मिल रहे है, और इसलिए अगर आप सही कर रहे हो, तो मेरा वी उत्सा आपके साथ बढ़ रहा है, ठीक है, कमेंट करके जरूर एक बार बताना, लास्ट में, कि ये स्रीज, जो स्रीज हिंदी की मैं चला रहा हूँ, इतनी मेहनत हमारी टीम कर मैं खुद कर रहा हूँ यार, तो ये कैसा है थोड़ा सा मुलब, इसके बारे में थोड़ा अच्छे अच्छे कमेंट देना, अपने ब्यूज किया, कि यहां भाई, आपके लिए मैं मैं मेहनत कर रहा हूँ, सार्थक दिशा मैं है या नहीं, नभी नंबर का जबाब, छाय लियावाद के प्रमुख रचनाकार है, आधे या धूरे, किस विधा की रचनाका विता है, कहानी है, नाटक पन्यास है, मने बता है न, यूपी टुपेल सी इस नहे ट्रेंट पर सवाल पूचता है, तो मैं सब कुछ देख के अच्छे से समझ के या 800 प्रशन बनाया हूँ आधे धूरे ये नाटक है, अच्छन इससे तो काम बनेगा नहीं, किसका है, ये भी बता तु जाओ, मोहन राकेश, बहुत प्रसिद्धर राइटर रहे हैं, तो मोहन राकेश का ये नाटक है, आज कल कहा समय मिलता है, समय मिलता है, तो हम चेतन भगत को पढ़ते हैं, गलल सुधार इपकरे मिताई, ठीक है, गलल सुधार इपकरे मिताई, लोकोगति का अर्थ बताओ मेरे भाई, चलो बताओ, मैं भी सायर नहीं हो, तो एक आथ तो जोड़ी सकता हूं, गलल सुधार इपकरे मिताई, लोकोगति का अर्थ क्या है, दोस किसी का सजा किसी को, किसी भ बात का समर्थन करना दो बिरोधी सभाव वालों का मिलन संयोग से काम बनना चलो बताओ वह यह चारू में से जबाब बता दो तुम मान गे तुमको अंबानने बे उत्तर दिया है सी तो एकदम प्रसंद नो जो पॉइंट फाइफ जीरो फिल ले जाओ ठीक है कौन सा घर से द लेना इपिट्रवलसी से बाहर नहीं जाया ठीक है क्योंकि मैं इमानदारी से लगा हूं मुझे इतना बिस्वास है अपने पार देखो गरल होता है अमरित और रिप मल्लब होता है सत्र यह दोनों अगर सत्र मिताई कर लिया आपस तो क्या मल्लब हुआ अगर यह दोनों मि क्या बोलते हैं चोर चोर मोसेरे भाई समझ गए ना यह भी एक होता है चलो अगला प्रशन तिरान नवे सामने वह खंबा गिर जाएगा कौन सा विशेशन है प्रतेग बोधक निश्य परणाम वाचक निश्य वाचक शार्वनामिक विशेशन संबंद वाच शार्वनामिक एक दम जो है आप प्रशन बढ़िया कर रहे हो तो यह मान के चलो यार तो यारी हो रही है किसी से कोई वी डिप्रेशन में नहीं जाना है ठीक है अगर यहाँ प्रशनों के आप जबाब दे रहे हो तो आप यह मान के चलो पढ़ाई अच्छी दिसाम में हैं इतना लेकिन यहां प्रश्ण अच्छे कर रहे हो तो अपने अपर विश्वासर को थोड़ा सा ठीक है यह अच्छी चीज है वही शंबंद बोधक बिश्मयादी बोधक समुच्छे बोधक क्रिया जो है बिशेशन अच्छा प्रश्ण तो पढ़ा नहीं न यह देखो ऐसा पद जो क्रिया या संग्या की विशेशन न बताकर एक पद या पद का संबंद दूसरे वाकी या पद से जोड़ता हो वो क्या कहलाता है संबंद बोधक की बिश्मयादी बोधक की समुच्छे बोधक की क्रिया बिश्ण ऐसा पद है जो क्रिया या संग्या की विशेशन नहीं बता यह सब काम करने वाले समुच्चे होते हैं ठीक है समुच्च बोधक पत्र से डाल दिया गंदगी की समस्या से पेडित मुहलावासियों को कीवर्ड से नगरपाली का अध्याजी को लिखा गया पत्र निमलिखित में से किस रहणी के अंतर गताएगा बताओ पुराना प्रश्णय वीडियो का तो मैंने का पूछी लूँ प्राथना आवेदन पत्र व्यापारीक पत्र शिकायती पत्र इन चारों में से बताओ देखो समस्या है तो सिकायत करोगे भहिया ठीक है और सिकायत का क्या होता है निदान होता है कि हल होता है अब ये तुम जान अगर बीच उन लिये हो तो एकदम सही है भाईया ये आर्दसास के पत्रों के अंतरगर आते हैं 97 नमबर कह रहा है जीवा के आधार पर स्वर के कितने प्रकार है और बिकल्ब देख लो भाईया 2-3-4-6 चारों में से देखो आराम से जीवा के आधार पर पूछा यानी जीवा की तो जाहिर सी बात है जीव या तो सबसे आगे उठालो या तो सबसे पीछे या तो बीच में इससे जादा तो है नहीं ठीक है बाबा राम देव का आसन इसमें नहीं चलेगा 98 नमबर बताओ बहुत बढ़ियां प्रशना है समस्त पद है समास का सही मेल करना है और जवाब देखो पहले तो ये पढ़लो पूरा सूची वन में दिया वागदत्ता धर्माधर्म शप्ताह कमल लेन और विकल मैंने बहुत बढ़ियां बढ़ियां रखें एकदम कनफ्यूज हो जाओ सही करके मैं दे रहाओ कर्मधारे द्वंद तत्पूरुस देगो चलो समय भी दे रहाओ मिलान कर लो एकदम टीप के और फिर बताओ जबाब दो 98 नमबर टीप का मलब मलब दिमाग बिठा के यार गलत मन समझना मैं महनता हूँ अब लोग महनती हो 98 नमबर का अगर चुन लिए हो भी तो एकदम सही हो क्यों? देखो कमल नयन इसमें लिखा है तो कमल नयन होता है कर्मधारे एक तो जानी गए अगर धर्माधर्म लिखा है तो धर्माधर्म क्या है? द्वंद समास है धर्माधर्म का मलब होता है ये लिखा है धर्म और धर्म धर्माधर्म इसलिए आ रहा है धर्म और धर्म दो बिपरार्थक एक साथ लिखे तो द्वंद समास हो गया अब यह सब्ताह क्या होता है यह दिग होता है वागदत्ता तत्पुरुष तो समझ गए ना बहुत बढ़िया निन्नानवे नमबर प्रश्ण आपकी स्क्रीन पर है भीस्म पितामा ने आजीवन साधी ना करने का प्रण लिया था आजीवन सब्द में क्या है अवे भाव है तत्पुरुष है कर्मधार है दिग है बताओ फटाफट जबाब दो भईया एक दम काम इसी से बनेगा दोगो काम निन्नानवे नमबर करत ए अगर चुन लिये हो आजीवन मैंने बताए था ना आ लगा हो यथा लगा हो ठीक है प्रती लगा हो ये सब जहां लगे हैं ये स अब अब्वे हैं जिन सब्दों के साल लग जाएंगे उसको पूरा का पूरा अब्वे बना देते हैं तो ये अब्वेवी भाव समास का उधारन है आजीवन बहुबरी समास का उधारन कोंसा है त्रिफला चक्रधर यथा संभो धर्मबीर इन चारों में से जवाब आपको क्या कहते हैं समास संधी प्रते या शर्वनाम इन चारों में से जबाब बता दो वहिया देखो दो निकटवरती वर्णों के मेल से जो बिकार उत्पन होता है वो संधी कहलाती है बहुत बढ़ी हां सही कर रहे हो मलब एकदम मेरा भी दिल लग जाता है और आपका तो लगा ही लगा है अच्छे च्छे कमेंट से बता के जाना तो थोड़ा सा और हुसला बढ़ जाता है ठीक है नहीं तुम्हारे यार कमेंट पढ़के थोड़ा मोटिबेशन मुझे भी मिलती है इसलिए मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा अच्छा लिखके जाओ चैनल के बारे में अंतिमोड का में जो है आ लगा है आ का मेल आले से कराओगे बढ़ा हो या तो आओ धन बढ़ा का मेल क्या बन जाता है ये बन जाएगा आपका देर के संदी तदबो सब्द का चैन कर लो सुर निडर गती कमल इन चारू में से बताओ तदबो कौन सा है एक सो तीन नंबर का जो जबाब है अगर निडर दे रहे हो तो एकदम सही है निडर का तदबो क्या होता है निर्दर ठीक है निर्दर होता है इसका तत्सम अगला है संयुक्त क्रिया के भेद बता दो कितने हैं पांस साथ नो ग्यारा संयुक्त क्रिया के भेद बता दो ग्यारा संयुक्त क्रिय शभी होती है अन्मत हिवान था इहां दोधक 10 में भीज़ दिया वहाराम से बाकी में ने बोला वन प्रेमचंद्र का मून रूप से हिंदी में लिए लिखा गया परथम उपन्यास डेव अस्थान राइस्षि-सेवा-सनन काया कलब वर्दान यह सब इनहीं के हैं लेकिना बताना तो आपको है बताओ भई एक 105 एक सो पांच अगर काया कल चुन लेओ ते एक दम आराम से ले जो फिर से नमबर ले जाओ फिर से मुंसी प्रेमचंद को पूछ लिया मैंने मुंसी प्रेमचंद का पिता प्रदत नाम क्या था धन धनपत राय नवाब राय आत्मा राम अजायव राय बताओ इन चारों में से 106 नमबर का जबाब अगर आपने चुना ए तो मुंसी प्रेमचंद का नाम था धनपत राय जानगे ना चलो बईया अगला प्रशन फिर बहुत बढ़िया साहिति से सुमित्रा नंदन पंत को कि इस कृति पर ग्यान पीट पुरसकार दिया गया साहिति के लिए ग्यान पीट पुरसकार दिया जाता है और इस बार वाला भी जो दिया गया है वो याद करके जाना यह सब जरूरी होते हैं स्वाड़ धूली लोकायतन एक वाड़ी चितंबरा इन चारों में से बताओ चारों इन ही कृतिया हैं 107 नंबर और 107 नंबर डी अगर चितंबरा चुन रहे हो तो एकदम दिल खोल के नंबर ले लो 0.50 बहुत बढ़िया बहुत अच्छी तयारी है यह मानलो अगर इस इस साब से तयारी कर रहे हो 107 के बारे में थोड़ा सा चितंबरा जानलो यह 1968 की बात है 1968 की बात है ठीक है जब इसको ग्यान पीट पुरसकार से चितंबरा को सम्मानित किया गया 108 नंबर मैंने अब अब भरन से सवाल उठा है ब्रजभासा का विकास किस अब्रण सौर सैनी पै का विराम चिन लगाओगे अगर एक इपरकार की कई संग्या आ रही है तो कौन सा इसमें से विराम चिन लगाओगे यह लगाओगे यह 2 Iram Ort Venam ये तो बिबरण में पूरा आएगा नहीं ये बेसमयाचिन इन चारों में से बताओ कौन सा लगाओगे एक सो नौ नंबर एक सो नौ नंबर का जवाब आप से अपेच्छी थे भाईया और बीना तु जवाब लिए तुम्हें जाओंगा नहीं आप तु जानते ही हो अरे जवाब नहीं दोगे तुम्हें बताओंगा ना एक सो नौ नंबर का जवाब जो एक से ज़्यादा आए तो ये अल्प लगने लगता है राम मोहन सीता लिखना है तो जाहिर सी बात लगाओगे कि ये नहीं कामा 110 करहा किसी बड़े अंस का संचेत रूत दर्साने के लिए किस चिन्न का प्रियोग करोगे भई या कोई बड़ा बड़ा सब्द लिखा है उसको छोटेम करना है तो लागो चिन्द का संचेव सुचक चिन्द या होना चाहिए अलब विराम वर्द विराम कोश्टाग अब यहां संचेव सुचक लिखी गया तो समझ गया जैसे लिखते नहीं है लिख दिया मैंने डाक्टर राजियन परसात अब डाक्टर कौन लिखे तो ऐसे गोली लगा दिये बगल में गोली दे देते हैं उनको तो यह लागो चिन्द कहलाता है 111 नमबर आउनत सब्द में प्रयुक्त उपसर्ग क्या है नत आ आउवन इन चारों के से जवाब देना है तो 111 C अगर शुन लिया तो आउनत एकदम सही हो जाएगा ठीक है यह आउनत में आउवसर्ग है आउवसर्ग से बहुत सारे आपके अलग अलग बनते हैं अउगोड हुआ ठीक है बहुत सारी चीज़ां ऐसे हैं 112 नमबर देखो प्रशन फिर से प्रति उत्पन्नमति सब्द में कौन सा उवसर्ग है प्रा प्रति प्रत्यू और डी वाला विकल भी देख लो इन में से कोई नहीं तो तीन में से अगर ना हो भईया तो चोथा मार दिये ना ठीक है चलो बताओ 124 ओ 112 भाईया देखो प्रति उत्पन्नमति है अगर बी विकल चुन लियो तो नमबल ले जाओ दिल खोल के बहुत बढ़िया कर रहे हो यार ठीक है सही बता रहूं कि अगर तयारी इस हिसाब से कर रहे हो ना तो बहुत अच्छी तयारी है एक फिर अगला 113 है 113 नमबर है सब्द होते हैं ध्वनियों के मेल से बने सार्थक बंड समदाए स्वरों के मेल स्वरियों बेंजनों के मेल निरर्थक और सार्थक सब्दों के मेल इन चारों में से जबाब बता दो 113 नमबर और 113 नमबर का जबाब अगर सुनने हो ए ठीक है ध्वनियों के मेल से बने सार गजूम रहा होगा आप लोगों के यह सामानिता दो प्रकार के सब्द बंते हैं एक बंता है सार्थक एक बंता है निरर्थक निर अर्थक मलत जिससे कोई अर्थी ना निकले तो ऐसे बन जाते हैं तो यह सामानिता एक सो पंद्रा नंबर देख लो भाईया मूल सब्द कौन सा उनकरन अनुगामी कामचोर कान इन चारों में से मूल बताओ ठीक है रूड सब्द एक तरीके समसकते हो कान क्योंकि कान के लिए और कोई नहीं यूज करोगे कान को नाक थोड़ी बोलोगे यह रिजिनिंग थोड नंबर सी चुन लिए हो दो सब्दों के में लियोगिक सब्द होते हैं एक सो सत्रा नंबर है विकल्पों में से एक विकल्प का चैन अस्थान पर दियेगे सब्द का समानार्थी हो करकार्थ बताना है वह यह समानार्थी सत्रता होती है जीव होती आकास हाथ करकार्थ होता प्यासा होता सैनिक होता की प्रेम होता अरिकार्थ क्या होता है अरुक अरिकार्थ होता है आपका सत्रू बोलते हैं समझ गए ना अरिमल्लम फिर अगला है विकल्व का चैन करो दिये गए सब्द का समानार्थी हो हुतासन हुतासन का अर्थ क्या होता है हवा बर्फन नदी अ बताओ और जिनकी प्रायवाची तेज है फटाक से जब आप दे देंगे अगनी होता है हुतासंग का जो है समानार्थी 120 नमबर थोड़ा सा प्रशन बदल दिया मैंने प्रशन जो है इस प्रकार है कि आपको जो है यहां पर पूर्ती करनी है रिक्तस्थान की रिक्तस्थान म देखो सी होगा रामू की उपेच्छा केवल इसलिए होई क्योंकि राजी उसकी उपेच्छा दिक गुद्धिमान है समझ गए ना सुत्थ सब्द को इस्तरी वाचक भईया बनाना है प्रत्ते बता दू या बड़ी एक आ इन चारू में से क्या लगाओगे 121 नमबर में अ जो एक अस्थान पर टिकर नहीं रहता वाकी के लिए एक सब्द कौन सा अडिक अस्थेर या यावर गतिसील विकल बहुत अच्छे दिया हूँ थोड़ा भई इदर उदर भटके तो गमाक से गलत करोगे ठीक है गमाक फटाक चटाक यह सब क्या है यह सब जो है निपात मे भी आते हैं अवेमे भी आते हैं तो समझ जाओ एक 120 नंबर के यह-122 नंबर C है याय या वर बोलते हैं जो एक अस्थान पर टिके ना हमेशा घुमे जिसको गुमकड भी भी बोल सकते हो ठीक है अडिक जो एक अस्थान पर टिका ही रहे यह टिकर नहीं रहता मलब इदर उ चाहिता कौन है नूर मुहम्मद जैसी मुला दाउद कुद्बन इन चारों में से कौन मिला यह को एक सो तेज जबाब अगर सी दे दियो तो एक दम खुसी खुसी नंबर फिर से आपके सामने आ गया हिंदी की प्रथम गदिकार कौन है एव लाय राजा सी उपरशाथ सितारे इन चारों में से बताओ और 124 नंबर अगर जबाब बी दे दियो तो एक दम खुस हो जाओ लल्लू लाल प्रथम गदिकार माने जाते हैं हिंदी के 125 नंबर के रहा है हिंदी के सरपरथम प्रकासित पत्र का नाम किया है सम्मेलन प्रतिका उतंड मारतंड सरस्वती नागरी प्रशाड़ी प्रतिका इन चारों में से बता दो 125 अगर जबाब दे दिये ना तो समझ जाओंगा पढ़ाई अच्छी यह उतंड मारतंड जो है यह सबसे पहले हिंदी का प्रकासित जो है समचार पत्र है 125 नंबर अब 125 में उतंड मारतंड भाया किसने प्रकासित किया है देखो इसका प्रकासन किया था नाम है उनका पंडे जुगल किशोर सुकल नाम था तो इन्हों ने इसका प्रकासन किया था जुगल किशोर सुकल जी ने अच्छा इसका प्रकासन कब हुआ था ये बताओ इसका प्रका और जानते हो यह हुआ था वहां से कलगत्ता से अगला 126 नंबर सवालाग के सामने है चायावाद के प्रवर्ता का नाम कौन है क्या है सुमित्रा नंदन पंत स्रीधर पाठक और मुकुट धर पांडे जैसंकर प्रसाद इन चारों में से बताओ 126 का अगर डी चुनले हो ते एकदम सही हो जाओ जैसंकर प्रसाद अगला 127 नंबर है प्रगतिवाद उपयोगतावाद का दूसरा नाम है यह कथन किसने कहा है ठीक है रामबिला सर्मा ने प्रेमचंद ने नंदुलारे बाजपेई ने कि सुमित्रा नंदन पंत ने इन चारों में से आपको जबाब दे थी प्रेमचंद जी की तो जो है मंगल सूत्र इनकी पूरी नहीं हो पाई है ठीक है यह अधूरा उपन्यास इनका रह गया बहुत बड़े महा कभी के रूप में देखा जाए जिसमें भी देख लो इनका योगद्यान साहित्य में साहित्य समाजपूरा रिंडी रहेगा हम हमेशा के लिए इसमें कहरा है रामधारी जी सिंदे दिनकर को भारतिय ग्यान पीट पुरसकार प्राप्त हुआ था किसके लिए रस्मी रथी पर परशुराम की प्रतिच्छा पर कुर्षेत्र पर उर्वसी पर देखो आंसर पहले लिखा है हटा नहीं आप लोग तो आंसर क्या है का विनाटक है अगली चीज थोड़ा सा इसको कम मिला था तो बात है 1972 की भईया तभी इसको ग्यान पीट पुरसकार से सम्मानित किया गया था और वसी को अगला प्रशन फिर वहीं है एक प्रशन जो है वाकी को चार उसमें डिवाइड किया गया है जिसमें गलती मि मिल जाए उसको गलत कर दो ना मिले तो डी गलत जो है चूश कर लो रामचरित मानस भक्तिकाल की सबसे स्रेश्थम रचना मानी जाती है कोई तुर्टी है या नहीं भी आपको तुरन दिख गया होगा इसे पहले भी मैंने करवाया है सबसे जो है गलत है यहां पर सबसे और सेश्थम दो एक साथ नहीं आएगा सुपरलेटिव डिगरी फिर अगला वहीं चीज है असुद्ध वाकी में से चुनना है उसने लिखा था कि उसकी दूकान पर सुद्ध गाय का घी मिलता है बताओ वहिया इसमें कोई गलती लग रही है आपको 131 नंबर बताओ बताओ कम अंतरिक आदर्स इन चारों में से चुनो 132 नंबर का जवाब बता दो ए मानकी ये व्यवस्था एक मानक बनाया गया था जादी के लिए 139 नंबर प्रशनाई या घोड़ा अच्छा है वाकि में यह क्या है गोड़वाचक विशेशन सार्वनामिक विशेशन संख्या जबाब दो 134 आरे यार एकदम फड़ाफट जबाब देते रो तुरकी है लास जो है तुरकी सब्द है आपका किस सब्द में उत उपसर का प्रियोग नहीं किया गया उतकर्स उतम अतिधिक उतगम इन चारों में से बताओ उतका ठीक है देखो सी वाला एकदम हटगे है अ अतिधान अधिक होता है ठीक है तो वो जो है अतिधिक बन जाता है विसलेशन सब्द का बिलों क्या होगा बयाख्या विवेचन संसलेशन विभाजित इन चारों में से बताओ विसलेशन का जो है विलों क्या होगा 136 का विकलप अगर आपने चुनलिया सी तेकदम नंबर लेज आउदियल खोल के ठीक है 137 नंबर है तद्भो रोज के तद्सम का कौन सा मेल गलत है लोलनाई लामरता लौंग लौंग आत अंत्र आईशु आदे चारों में से सब लिखा तद्भो लेकिन ध्यान देना है पहले तद्भो आये फिर तद्सम तो ये गलत हो गया ये पह बैभो नौकर शाकर सब कुछ है आप हमारे घर आना चाहते तो आईए ठहरना चाहते है तो ठहरिए वहाँ बड़े दिलदार आदमी है 138 बताओ 138 का ये देखो यहां हां के बाद जो है अलप विराम होना चाहिए फिर कुछ बात कहनी चाहिए 149 में कौन सा इगम गलत है देखो पूरा तु दिखा रहा हूँ आपको ठीक दिखना पूरा इन में से बताओ कौन सा इगम गलत है मुहावरे है उनका आर्थ लिखाएगा मुठी गरम करना रिष्वत देना लुटिया डुबाना सारा काम चोपट करना सब जबाग दिखलाना हरा भरा करना माई का ला देखो 140 नंबर फिर से आ गया वा किसे संबंदित है थोड़ा सा इस टाइब के बना रहे तो हम भी बना के देंगे पैटन आपको दिखाना है पूरी तरीके से सजय करना है सचेत करना है बच्चे नास्ता करके विद्या ले गए सरलवा की है जो प्रथम आएगा वा पुरस 140 के बाद 142 नंबर स्क्रीन पर बादल घिर आये हैं और बारिस होने लगी रचना की द्रिश्टी से वाकि किया सरल आग्या वाचक निसेद वाचक संयुक इन चारों में सब और सद्व मिल गया समुच्चे बुदक जहां सद्व मिल गए तो वो संयक्त वाकि का उधारन होत 141 के बाद 42 नंबर है आज आकास में च्छाएं हैं क्या रिक्तस्थान की पूर्तिकर हैं जलज जलद नीरद कंफ्यूज हो गए ना देखिए प्रस्ण बहुत अच्छे हैं जलज है कि जलद है कि जलद है कि नीरज है इन चारों में से बताओ अब बादल की प्रहवाशी ज सुन्दर द्रिश्य है वार सुन्दर द्रिश्य कितना वार कितना सुन्दर द्रिश्य चारों मेंसे बताओ 143 देखो 143 वीचउने ओ तो नंबर ले जाओ एकदम दिल खोल गे यार ठीक है 144 नंबर इनमें से कौन इंशेश्ण है कोई कोई एक सब्द है इन में से कौन सा विसेशन हो गोर वाचक होगा कोई एक सब्द है भी यह तो बताओ 444 का जबाव भी चुन लेऊ तो एकदम खट से ले जाओ क्योंकि कोई सर्वनाम है यहां भी से की बात कर रहा तो अगला है देखो पच्छ से सवाल मैंने पूछ लिया व्यकांडी को भीड बढ़ती जा रही है इसमें कौन सा पच्छ है आरम दियोतक, सातप्पी बोधक, प्रगति दियोतक, पूर्टया दियोतक इन चारों में से बताओ 145, 145 अगर भाईय सी चुन ले हो तो एकदम नम्ब सातप्पी बोधक, प्रगत दियोतक, पूर्टया दियोतक इन चारों में से कौन सा पच्छ है बताओ 146 देखो भाईया 146 का जवाब कौन सा चुने हो ए चुन लिये हो नितिता बोधक तो एकदम सही है जहां पर जो चीज हमेशा हो रही है वो नितिता बोधक पच्छ होता है अगर डाक्टर आ जाता तो स्याम बच जाता वाकि में बृत्ति बताओ बृत्ति और पच्छ दोनों से सवाल है संभवनार्थ है संधिहार्थ है संकेतार्थ है बिद्यर्थ है इन चारों में से बताओ 147 नंबर में जहां पर जो है कंडिशन वाले वाकि मिले सर्थ वाल अर्थे इन चारों में से बताना है तो 148 का जबाब अगर भाईया देखो गाउं से चल पड़ा होगा पता तो है नहीं चला होगा की नहीं तो यह संदेहार्थ बृति का उधारण हो जाएगा 149 फिर से अंग्रेजी सब्द से हिंदी पूछ ले अकाउंटेंट जनरल के मैंने महीं किया है ठीक है दिख रहा है ना चलो एक वाकी दिया है मैंने वाकी में जो है अगर तूटी है तो वो चुन लो नहीं है तो डी चुन लो विद्याले में जलपान को उत्तम प्रबंद है इसमें किसमें गलती है बताओ भई यह 150 नंबर तो जलपान की होना जलपान को नहीं यार समझ गए ना संदिक्द वर्तमान काल का उधारन बहुत अच्छे प्रश्ण मिलने वाले हैं चाची वाजार गई है नेता जी भासर दे रहे होंगे सचिन बल्ले बाजी कर रहा ता भई आ जाते हूं इन चारू में से बताओ 151 नंबर 151 नंबर कौन स इसमें सही होगा भईया बताओ अरे यार बताओ तो है यह इसे थोड़ी गाम बनेगा मलब देखो एकदम पूरी तरीके से इमानदारी से लगए रहो भईया हम लगे हैं पूरी तरीके साफ के साथ नेता जी भासर दे रहे होंगे यह संदिक्द वर्तमान काल का उधारन अ अब यह अपूर्ण है ना भूतकाल है लेकिन अपूर्ण है तो अपूर्ण भूतकाल साइद भाईया आ जाते हूं यह क्या है यह संभाब भी वर्तमान है ठीक है अगला है 152 नंबर महा प्राण बेंजन क्या होता है प्रतेगवर का कौन सा बताओ दूसरा चोथा चुन ल रहता है वह वह होना चाहिए वह अच्छा वच्छा है वह अच्छा लिखता है अच्छा कला जाना इंचारों में से बताओ कहां अच्छा पत जो है संगया है वह अच्छों के साथ रहता है अच्छों यहां पर क्या है संगया है नाम हो गया अच्छों मलाव अच्छे ठीक है यह भाईया क्या है 20 में वाचक है अगिला है जो है कि कह रहा है उस विकल्ब का चैन करो जो सर्भनाम के भेद को बताता हो और प्रश्ण यह है कि जिसको हमने बुलाया था वह आया है नेशे वाचक संबंद वाचक उत्तम पुरुस नेज वाचक इन चारों में से बता सर्भनाम का कौन साई इसमें भेद लिखाए तुमको दिख रहा है ना 155 में 20 संबंद वाचक जिसको मिल गया ना जिसको हमने बुलाया था एक दूसरे एक सार रिलेशन दिखाने लगा हमने अपने कार्याले से अनुभय प्रमाड़ पत्र आपको लेना है ठीक है तो किसको आवेदन लिखोगे आपका कारयाले वान से आपको जो है एक्स्पिरियंस सर्टिफिकर चाहिए तो किसको आवेदन पत्र संस्थापक महोदे को ब्योस्थापक को प्रचारक को संपादक को किसको लिखना चाह रहे हो 156 का जबाब B होगा जो आपका ब्योस्थापक होगा उसको पत्र आप लिखेंगे देखो दैनिक हिंदुस्तान में संबाद दाता का मिल गया है पद निकला है आवेदन लिखना है आपको तो किसको लिखोगे भईया कारिकारी महोदे को प्रचारक को संपादक को अधिकारी को इन चारू में से जबाब बताओ और 117 नंबर 158 में बताओ अधर्णिये लिखोगे महोदे पूज परम पूजी प्रिये क्या लिखोगे चारू में से बताओ इन चारू में से बताओ क्या लिखोगे वह साय भाई महोदे अब उसको तो हम जानते नहीं कि प्रिये लिख दे जानते हैं उनके लिए यह सब यूज होता है वहाँ पर महोद है एकदम फॉर्मल वाला दूर से ही हेलो है रजनीस का प्रायवाची सब्द नहीं है आशुक शसांग मयंक प्रेगांग बहुत बढ़ी हा प्रश्चन है बताओ एक सो उनसर नंबर का जबाब अगर देखो ए चुन लिया ना तो एकदम दिल खोल के नंबर ले जो आशुक बान का प्रायवाची होता है समझ गये ना एक सो साथ नंबर है गुड़ दोस में कौन सी संग्या है जाति वाचक की ब्यक्ति वाचक की गुण वाचक की भाव वाचक इन चारों में से जबाब चुनना है और बिगल्प अगर देखो गुड़ दोस जहां ग लिखें मतवाला हो जाना कमजोर भी किती सॉल झें को मारता है नंड देता है ठीक है परेसान करता है सीनला बहुत प्रसन होता डिय होता है बिपरीत कारी होनब ठीक है ये भाईया विप्रीत कारी होने का उदारण कूद कूद मचली बगले को खा ले हैं ये विप्रीत कारी का उदारण अगला है बंजारे का डेरा मुहावरे का अर्थ बताओ, किराये का आदमी बिना घरबार का इधर उधर कूदना, बताओ बंजारे क डेरा, कहते हैं नहीं बिना घरबार का है तो बंजारे क डेरा लिए गुमता रहता है, तिरसे नमबर है भाड़े का टट्टू, मुहावरे क का सही अर्थ बताओ काम चोर पैसे का लोभी आलसी मालिक के साथ धोका देने वाला के दने भाड़ेक टट्टू है यार बताओ एक सो तीरसर नंबर बी पैसा का लोभी मलब बीना पैसा लिए कुछ काम नहीं करता कान पर जूना अगला एक प्रश्ण है अनेक सब्दों से एक वह दारशनिक से धांत जो हर वस्तु को नास्वान मानता है के लिए एक सब्द बताओ ऐसा दार्शनिक से धांत कों सा है इन चारों में से बताओ, यहीं विकल्ब सही है, अनित्तिवादी होता है, अनित्तिवादी वो सिधान्त है, जो हर वस्तु को नास्वान मानता है, 165 नमबर इस स्क्रीन पर आपके है, जो बीना बेतन काम करें, क्या बोलोगे उसको, अवैतनिक नहिसुल्क बेतनहीन फोक्ट प्रिमल की मोलेंगे 166 नंबर तबाल है कौन सा तत्सम है चांद चंद्र माद चंद्र चंदर इन चारों में से बताओ देखो चंद्र जो है यह अगला है 167 नंबर निमल कौन सा तत्भाव है निर्दोस ठीक है कुक्कौर् गेहुं सरिंग इन चारों में से देखो निर्दोस तत्भाव की तत्सम है अगला है भी कुक्कौर् तो क्या जबाब इसका होगा क्या यह होगा 166 नंबर इदेखो 166 नंबर में बात यह है वाईया कि यह जो गेहूं है ना यह गेहूं तद्भो है गेहूं का होता है क्या गोधूम गेहूं का तद्सम गोधूम होता है तो समझ गए अच्छे से 166 नंबर कह रहा है अधरोष्ट का संद विच्छेत क्या उदित्स्वर कहा जाता है लो प्रश्ट हरस्वर असपरसी विंजन वर्गिये विंजन बी और सी दोनों को इन चारों में से बताओ किसे जो है उदित्स्वर कहा जाता है देखो उदित्स्वर बोला जाता है वही आसपरसी विंजन को ही वर्गिये विंजन कहा जाता तो सही ह जो रहते हैं अधी समझ गए द्यान लखना एक साथ कई कारेलीं को पत्र करना है तो वह सब्सक्राइद को किस रेंडी रखोगे अधिसज़ ना में कारेला ही पत्र में परिपत्र में साज किये पत्र में, चारों में से जवाब बताओ, जब एक साथ कोई सूचना दे नहीं हो, तो परिपत्र निकालते हैं, सर्कुलर बोलते हैं, इंगलिस में, नीधड़क में कौन सा समास है भाईया, ततपुरुस है, देग वह है, अवेई भावा कर्मधार है, इंचारों में से बताओ, नीधड़क में जो है, 171 नंबर प्रशना आपके स्क्रीन पर है, कौन सा इसमें समास मिलेगा, बताओ, फटाफट बताओ, देगो 171 नंबर का जब आप सी दिये हो, तो एकदम ले जाओ, फुल की नंबर, ठीक है, 172 नंबर सवाल, अवन सब्द क आसमान है भईया, ठीक है, अंबर भी दिया है, कौन सा प्रशन है, 172 नंबर, देखो 172 में क्या होगा, अंबर सुनो ये ज़्यादा, अगर धर्ती होता तो आसमान, आवनिकार्त धर्ती होता है, तो धर्ती का यहां अंबर सुनना ज़्यादा हुचित, क्योंकि इस सब्द आ को, ए को, आ को, उ को, इन चारों में से बताओ, सहीद बांड कौन सा कहलाता है, देखो आ, ये क्योंकि हर जगे उपियोग होने लगता है, अपने आपको हर स्वर को, हर बेंजन को बोलने में इसी का प्रियोग करने लगते हैं, हर सब्द में आने लगता है, इसलिए या निंद, आदर अनसुया अनादर इस्तित, निंद का अर्थ होता है निंदा, और निंदा का होता है अस्तुति, 174 हो गया, 175 नंबर कौन सी भासा आठवी अनसुची में सामिल नहीं, नेपाली, गुजराती, संथाली, राजस्थानी, तो राजस्थानी भासा इसमें न होगा, देखो जल होता है, विशेसी रूप जलिएगा, ठीक है, जब उसमें ये जल में ये प्रत्ते लगा दोगे, तो विशेसी बन जाएगा, 117 नंबर प्रश्ण है, वा नौकर नहीं आया, में सब क्या है, संख्या वाचक विशेशन, गुड़ वाचक विशेशन, गु यह और मान लेते हैं, इन चारों में से क्राम वाचक विशेशन माने दे दिया, चलो, बताओ, 117 नंबर, जैको विखल चुने हो, डी, तो नंबर ले जाओ, दिल खोल के, वाह लिखा है ना, वाह क्या है, सर्बनाम है, सर्बनाम जहां विशेशन की तरह उपयोग होने लग अगला पुरशन है, 178 के बाद, 189, 179, अरे कुछ जादे बढ़ गया है, 179 है, निवन में कौन सा सब्द सुद्ध वरतनी वाला है, स्रिंगार उपलेखित, आहारा निरपराधी, स्रिंगार एकदम सुद्ध वरतनी, उपलेखित होता है, आहार होता है, निरपराध होता ह है निरपराधी नहीं समझ गए न अगला 180 नमबर है वरतनी से फिर बतना है अंतरधान सस्ठम सहस्त्र अनुसांगे कौन सी वरतनी इसमें सुद्ध है ठीक है ए सही है एकडम अंतरधान यहीं होता है अंतरध्यान कहीं लिखा मिल ला है तो समझ जाओ वो गलत यह सही है ठीक है सहस्त्र होता है ठीक है यहाँ पर जो है भी सुद्ध बरतनी नहीं है आगे बरते हैं अगला अगला कुन सा है सांभवी 181 नंबर प्रिश्णा है 181 में पूछ रहा है कि सांभवी किसका प्राइबाची है बताओ दु पूर्गा को बोलते हैं सांभवी 182 कह रहा है उचित मूल से कम मूली लगाना क्या कहलाएगा एक सब्सक्राइब के लिए एक सब्सक्राइब मूल्यांकन अधि मूल्यांकन इन चारों में से बताओ क्या कहलाएगा फटाक से बताओ 182 नंबर का जबाब देखो अगर तुम लगा रहे हो क्या डी तो डी है तो नमबल ले जाओ ब cosmology कहलाता है अगर जो है जितना उचित मूल है उससे कम लगा रहे तो इसको बढ़ा के लगा रहेगा तो अधि मूल्यांकन टीषग क्या होता है नमक मूर कशक करम फसाद इन चारों मेंसे बताओ टीष का समानार्थक होता है कसक ठीक है कते नहीं उसके मन में टीस है कसक है 184 सारंग सब्द का समानार्थक सब्द क्या है मोर सार्थी जोडा हरा इन चार में से बताओ सारंग का अर्थ क्या होता है 184 नंबर प्रश्ण है देखो ए चुन लिए तो एकदम मान लो सही हो 184 186 नंबर का ए होगा मौर 185 मुझे विस्वास है आप अवसी आएंगे किस प्रकार का वाकी है देखो मिस्र वाकी है संयुक्त वाकी है सरल वाकी है इनमें से कोई नहीं है कौन सा है बताओ 188 नंबर 185 विकल भाईयत मुझे विस्वास है एक उपवा की दूसरे पर आश्रित हो गया समझ जाओ मिस्र आख बंद कर गये आश्रित उपवा की ढूणना बस 186 नंबर है अनुचर का प्रयावाची सब्द भृत्य सेवक चाकर निर्जर इन चारों में से क्या है देखो अश्ट कब अर्थ होता है आठ तो ये नहीं है बाकी सब है अगला है 188 नंबर जब दो या दो से मिलकर एक नवीन सब्द की रचना करते हैं तो उसे क्या कहते है पद मिल गया ये सब मिल गया तो वो समास कहलाता है ठीक है ये आपका विकल्प एकदम सही हो गया है अगला है 189 बिद्यार्थी में कौन सा समास से कर्मधारे ततपुरुस अभेई भाओ द्वंद बिद्यार्थी ठीक है बिद्यार्थी में बताओ भईया कौन सा है ततपुरुस है भईया 189 बता दो यार फटाक से बताओ यार 189 का जवाब आपको देना है भईया और मैं एकदम चाहता हूँ कि आप जवाब दो कर्मधारे समास समझ गए ना अगला आपके लिए प्रश्न एक सो नब्य हिन्दी वर्डमाला में मूलसर कितने बताओ दिमाग लगाओ पांच छे नो चार प्रश्न बहुत अच्छे अच्छे हैं कलेक्शन ठीक है एक सो नब्य देखो मूलसर चार ही है आ ई उ और री इन्ही को मूलसर कहा जाता है ठीक आगे बढ़ते हैं अगले पर नवीन विक्सित धुनिया कौन सी है शाशा चाज़ा काखा और फाओडा इन चार में से बताओ 191 नमबर और विकल चुन लेओ ये दिल खोल के नमबर लेजो शा और सा जो है ये नवीन विक्सित धुनिया है निम्न विकल में तत्सम सब्द की पहचान करिए भविश्य सीशा मानुस जिन्स इन चार में से बताओ कौन सा है तत्सम भविश्य है सीशा क्या है भी ये फार्सी सब्द है यार समझ गए ना जीन्स तो अंग्रेजी है 193 नमबर गरतंत का विलोम सब्द क्या होगा निजेतंत्र, लोकतंत, स्वातंत्र, राजेतंत्र राजेतंत्र विलोम होता है गड़तंत्र का ठीक है, लोकतंत्र उसका समानार्थी है वह महल उँचा है वाकि में किस प्रगार का विशेशान प्रयोग होगा वह देश ये विधे, उपर एक दोनों इन में से कोई नहीं चारों में से बताओ प्रबी वाचक है, यह सब द्रबी वाचक है, क्या होगा, यह सब द्रबी वाचक संग्हाँ के अंतरगात आता है, 196 कह रहा है मुंबई को भारत का हालीबुट कहा जाता हालीबुट किस प्रकार की संग्या है ब्यक्तिवाचक जातिवाचक भाववाचक द्रभीवाचक इन चारों में से बताओ हालीबुट जो होगी ये कैसी संग्या यहाँ पर होगी देखो ये हो जाएगी जाती वाचक संग्या व्यक्ती वाचक नहीं कि नाम है तो यहां कंपेर्जन है चाय लीची लोका तूफान आजी सब्द हिंदी से किस भासा में आए हैं इसका जबाब होगा चीनी यह सब चीनी भासा से आए हुए माने जाते हैं अठानवे नमबर है एक सो निम्न में देशस सब्द कौन सा है यार चेचक पठाखा आदमी इन चारू में से बताओ एक सो अठानवे नमबर अगर सी चिन ले हो ना पठाखा देखो यह इससे पहले आया हो आयोग ने पठाखा यह माना है लेकिन पठाखा है क्या चीनी सब्द है तो आयोग इसको देशस मान रहा है तो भईया देशस करना अगले प्रश्ण की और बढ़ते हैं एक सो निनननननवे नमबर प्रश्ण आपके स्क्रीन पर है कह रहा है वाहतियार जो हाथ से पकड़ कर चलाए जाते हैं इनको क्या बोलते है बताओ वाहतियार जो हाथ से पकड़ कर चलाए जाते हैं इनको सस्त्र बोलते हैं ठीक है एक सो नबे नमबर प्रश्ण आपके सामने है निमलिकित में प्रत्य रही सब्द कौन सा है पूरा प्रश्ण मैं आपको दिखा रहा हूँ अन्तिम प्रश्ण है भाई या आज की सीरीज का तो दोसो नमबर है निमलिकित में प्रत्य रही सब्द कौन सा है तो इसमें से जबा आपको देना है और बिकल्ब देखिए मरमग गी बैग्यानिक क्रिपालू अनुवाद इन चारू में से बताओ कौन सा है ठीक है कौन सा प्रत्ते मरमग इसमें नहीं है बैग्यानिक में एक प्रत्ते क्रिपालू में आलू है अनुवाद में जो है आद प्रत्ते लगा है तो लोग देख रहे हो वाई कुछ ना कुछ कमेंट करो यार मेरा मोडिवेशन बढ़ता है चैनल जरूर सब्सक्राइब करना है दूसरी चीज़ दोस्तों को भी सेयर कर दो पीडियेप भी जितने लोगों को सेयर कर सकते हो सेयर करते रहो चैनल सब्सक्राइब करो कोई भी समस्या होती है आप इन तीनों नंबर में से किसी पर कॉंटेक्ट कर सकते हो एक छोटी सी इंफोर्मेशन और मैं देना चाह रहा हूँ कि हमारी जो टीम है टीम के द्वारा जो नए लोग है फिर से उनसे बता रहा हूँ फेस्बुक चैनल से जोड़ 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 जो और ये चैनल तो हाई है इससे आपको सब्सक्राइब करना है जरूर एक बार और वेबसाइट को जरूर एक बार चोटी सी जानकारी जो मैं बार-बार दे रहा हूँ कि अगर आप जूनियर एजिस्टेंट 24 दिसंबर देने जा रहे है अभी जो है लिंक ओपेन है जाकर टेस्ट खरीज सकते हैं और देश सकते हैं आराम से टेस्ट बहुत अच्छे पैटन के हैं ये सब क्वेशन आप देख रहे हो क्वेशन इसी बेसिस पर हैं ये मेरी मेहनत कैसी लग रहे है इसके बारे में कुछ लिखके जाओ यार ठीक है थोड़ा सा होसला बढ़ता है पाकी आप भी जो है अच्छे से जानते हैं कि भाई तैयारी आप भी अच्छी कर रहे हैं अपने साथ इमानदारी कर रहे हैं भाई 200 प्रशनों की सेंकला देख रहे हैं 800 प्रशन कंप्लीट कर रहे हैं तो कहीं न कहीं आप भी इमानदार हैं मैं आपके साथ इमानदार हूँ मैं रात को भी जाक के जो है कोसिस करता हूँ आपका लेक्चर कर जो हूँ तो थोड़ी सी मेहनत कर रहा हूँ तो इसलिए बार-बार मन कर रहा है कि कुछ अच्छा सुनने को मिले आप लोगों से कि टीम की मेहनत कैसी है मेरी मेहनत कैसी है दोस्तों प्लीज जरूर लाइक करें अच्छे रिब्यू देख कर जाएं ठीक है बाकी फिर मिलते हैं अगले लेक्चर में तक के लिए सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत आभार